दोस्तों, किस्त लोन का रिपेमेंट नहीं कर पाए तो क्या होगा? देखिए, आप लोगों के सामने मेरा मोबाइल स्क्रीन है और मैं आप लोगों को क्लियर दिखाना चाहूँगा। देखिए, हमने किस्त लोन एप्लीकेशन से लगभग यहाँ पे जो है बारह हज़ार का लोन लिया था और उस वो जो पेमेंट है उसको अभी तक मैंने जो है नहीं दिया, यानी कि ओवर ड्यू है 330 दिन का। अब यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम मेरे साथ हुआ, क्या कंपनी ने कॉल किया, क्या उसके एजेंट मेरे घर पर आया, मतलब हर एक डिटेल्स मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए, बहुत ऐसे जन हैं जो लोन तो ले लेते हैं लेकिन सही टाइम पर फिर पेमेंट नहीं कर पाते। कई बार क्या होता है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाता है, अगर कोई जॉब कर रहा है वो जॉब छूट जाता है, या तो उनका जो है शारीरिक जो स्थिति है वो ठीक नहीं हो पाता है, जिसके कारण से वो लोन नहीं भर पाता है। और अगर लोन भर भी दे तो कंपनी यहाँ पे देखिए जो है प्लेंटी वगैरह जो लगा देता है, जिसके कारण से लोगों को लगता है कि इतना प्लेंटी मैं नहीं भरूंगा, जिस कारण से लोग जो है सही टाइम पर पेमेंट नहीं करते। ठीक है, तो क्लियर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो देखिए, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाऊँ, व्यू डिटेल्स पर जाकर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ तो यहाँ पर देखिए बारह हज़ार छियानवे रुपया का लोन अमाउंट मुझे दिया गया था और ये लोन अमाउंट अभी बढ़कर जो है पंद्रह हज़ार सात सौ पंद्रह रुपया हो गया, यानी कि लगभग पैंतीस सौ रुपया का यहाँ पे प्लेंटी लगाया गया है। कितना का? पैंतीस सौ का। अब यहाँ पे मैं डिटेल्स आप लोगों को बता दूं कि इस लोन अमाउंट के ऊपर में मुझे यहाँ पे कितना का अमाउंट जो है बैंक अकाउंट के अंदर मिला था। तो सिर्फ यहाँ पे देखिए दस हज़ार छः सौ तैंतीस रुपया जो है मेरे बैंक अकाउंट के अंदर यहाँ पे रिसीव हुआ है। ठीक है, और बाकी का बाईस सौ बाई बारह सौ उनचालीस रुपया प्रोसेसिंग में कटा है, दो सौ तेईस रुपया यहाँ पे जीएसटी कटा है और यहाँ पे इंटरेस्ट एक सौ उन्नीस रुपया लगा है। टोटल यहाँ पे दस हज़ार छः सौ सात सौ लगभग मुझे बैंक अकाउंट के अंदर मिला है। अब पूरा लोन अमाउंट कितना हो गया, यहाँ पे देखिए पंद्रह हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये, यानी कि मुझे यहाँ पे लगभग अगर बोलूँ तो लगभग पैंतीस सौ रुपया मुझे ज़्यादा पेनल्टी के नाम पर यहाँ पे बोला जा रहा है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आखिरकार ये जो 330 दिन हो गया, इन दिनों में लोन कंपनी का कितना बार कॉल आया, उनका एजेंट का कॉल आया या नहीं, और अगर उनका एजेंट का कॉल आया तो उन्होंने क्या बोला, तो ध्यान से सुनिएगा। देखिए, सबसे पहले हमने जब लोन लिया उसके बाद हमें एक डेट दिया गया था कि इतना दिन के अंदर आपको पेमेंट करना है। अब आप लोगों का बहुत सारा कमेंट हमारे पास आते हैं कि सर लोन कंपनी जो है, किस्त लोन कंपनी का एजेंट घर पे आता है ये नहीं, या ये लीगल एक्शन लेता है ये नहीं, इस पर एक वीडियो बनाइए। तो जाहिर सी बात है कि मुझे जो लोन कंपनी है उससे लोन लेना पड़ेगा, उसका ओवर ड्यू रखना पड़ेगा, तब जाके मुझे रियलिटी का पता चलेगा। तो मैंने क्या क्या किया, जस्ट वैसे ही किया, मैंने लोन नहीं भरा। सबसे पहले तो दो चार जैसे ही ओवर ड्यू हो गया, दो चार दिन के बाद जो है कॉल आना चालू हो गया। जब कॉल आना चालू हो गया तो मैंने उनको ऐसा ही बोला कि देखिए मेरे पास अभी समस्या है, मैं अभी पेमेंट नहीं कर सकता हूँ। और ऐसे कई लोगों के साथ हो सकता है। और आरबीआई भी आरबीआई भी कहता है कि अगर कोई कस्टमर जो है पैसा नहीं भर पा रहा है, उनको सच में प्रॉब्लम है तो उनको टाइम दीजिए। तब वो जो लोन कंपनी वाले हैं उन्होंने मुझे कॉल करना बंद कर दिया।
कम कंप्यूटर द्वारा कॉल आता था डेली, लेकिन मैं उसको रिसीव नहीं करता था, क्योंकि कंप्यूटर वाला जो कॉल आता था उसमें क्या होता है कि एक स्पैम जो है ना रेड कलर का आ जाता है। अगर आप ट्रू कॉलर यूज कर रहे हैं तो आपके लिए सफिशेंट होगा, क्योंकि ट्रू कॉलर में आपको बता देगा कि ये जो कॉल है स्पैम का है। तो मैंने कॉल उठाना बंद किया। उसके बाद आपको मैं बताना चाहूँ, लगभग लगभग ढाई सौ दिन के बाद हमारे पास जो लोकल एरिया है, ठीक है, जो भी मेरा लोकल सिटी पड़ता है, वहाँ से हमारे पास एक कॉल आता है और वो कहता है कि मैं किस्त लोन कंपनी से बात कर रहा हूँ और आपने अपना जो है लोन नहीं भरा हुआ है। मैंने बोला बिल्कुल सही बात है, मैंने तो नहीं भरा, लेकिन फ़िलहाल आप कहाँ से बोल रहे हैं? तो जैसे ही उन्होंने मेरा डिस्ट्रिक्ट का नाम बोला, मेरा मतलब जो नियरेस्ट जो सिटी है वहाँ का नाम बोला, तो उन, उन्होंने बोला कि आप पेमेंट पूरा कर दीजिए। मैंने बोला देखिए पेमेंट मैं पूरा करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन सबसे पहले मुझे एक बात बता दीजिए कि कोई भी अगर कस्टमर लोन का रिपेमेंट नहीं कर पाता है तो क्या आप लोगों को इस चीज़ का ऑथराइज है कि आप पैंतीस सौ चार हज़ार का पेनल्टी किसी कस्टमर के ऊपर लगा सके? देखिए बेसिकली ये एक दिन में नहीं लगा है, लेकिन डेली बेस पर किसी दिन पचास रुपया, किसी दिन सौ रुपया, ऐसे कर कर पैंतीस सौ का पेनल्टी आपका कंपनी ने मुझे लगाया है और मैं ये पेनल्टी भरने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि आरबीआई कहीं भी ये नहीं कहता कि इतना ज़्यादा पेनल्टी आप लगा सकते हैं, ना ही इतना ज़्यादा पेनल्टी आपको देना पड़ेगा। तब उन्होंने क्या कहा कि देखिए भाई साहब, आपको जो है कोई भी पेनल्टी वगैरह नहीं लगेगा, आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है, ठीक है, जो लोन अमाउंट आपने लोन लिया बारह हज़ार छियानवे रुपया का, वो लोन का आप पेमेंट कर दीजिए, आपका मैं यहाँ पे जो है एनओसी दे दूंगा। मुझे लगा कि ठीक है, एनओसी अगर आप दे देते हैं तो मैं पेमेंट करने के लिए तैयार हूँ। फिर उसके बाद उन्हों, उनको मैंने एक डेट दिया, बोले देखिए इस महीने मेरे पास पैसा नहीं है, अगले महीने मैं यहाँ पे पैसा दूंगा और अगर मैं उसका पेमेंट करूँ तो शायद मुझे एनओसी मिल भी जाए और यहाँ पे कोई भी ऐसा विशेष दिक्कत नहीं हुआ। तो मैं आप लोगों को ये चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि देखिए प्रॉब्लम क्या होता है। देखिए जब आप किसी कंपनी से लोन लेते हैं, उसका ओवर ड्यू रखते हैं और वो कंपनी आरबीआई एनबीएफसी द्वारा रजिस्टर्ड कंपनी होता है, तो सबसे बड़ा जो नुकसान होता है वो है सिबिल का। क्योंकि जब आप एक अनसिक्योर्ड लोन के लिए अप्लाई करते हैं, अनसिक्योर्ड लोन आप ले रहे हैं, इसका मतलब है कि जो भी आपका प्रॉब्लम होगा वो सिबिल के ऊपर होगा। तो 330 दिन का ओवर ड्यू रखने के कारण मेरा जो सिबिल स्कोर है वो काफ़ी डाउन हो गया। इससे मुझे एक चीज़ तो यहाँ पे पता चल गया कि भाई साहब ये जो कंपनी है ये मेरा सिबिल स्कोर को ख़राब कर रहा है। अब सिबिल स्कोर ख़राब होने का मतलब क्या है कि जब भी आप किसी नए कंपनी में लोन के लिए अप्लाई करने जाएंगे, चाहे आप कोई चीज़ का फाइनेंस कराने जाएंगे, जैसे कि मान लेते हैं कि आपको बाइक लेना है तो आप एक बार में पेमेंट नहीं कर रहे हैं, आपको उसको फाइनेंस करवाना है तो उसके लिए आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड का ज़रूरत पड़ेगा। तो जब आप अप्लाई कर कीजिएगा ना तो आपका सिबिल स्कोर ही चेक किया जाएगा और जब सिबिल स्कोर चेक किया जाएगा तो इसका मतलब ये है कि आपको लोन नहीं मिलेगा, मना कर दिया जाएगा। क्योंकि जितना भी कंपनी है आप कोई भी कंपनी से लोन ले लीजिए, अगर वो कंपनी एनबीएफसी से रजिस्टर है तो वो आपका सिबिल को रिपोर्ट कर देगा। और हर एक कंपनी जो भी लोन प्रोवाइड करवाता है वो सिबिल को देखकर ही लोन प्रोवाइड करवाता है। तो प्रॉब्लम क्या हुआ, सिबिल स्कोर का हुआ, आगे जाकर लोन मिलने में समस्या आ जाएगा, ठीक है। तो ये है दिक्कत। अब बहुत सारे लोग हमें कमेंट करते हैं कि रिकवरी वाले घर पर आ जाते हैं, वो लोग जो है अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, हमें धमकी देते हैं। तो इस तरह का बात मैंने अभी तक तो नहीं देखा है। अगर किसी के साथ में हो रहा है तो ऐसा नहीं है कि अगर हो रहा है तो आप उसको बर्दाश्त कीजिए। देखिए, सबसे पहला बात है कि जो भी कंपनी से आप लोन लिए, किस्त हो चाहे और कोई भी कंपनी हो, टाइम पर आप पेमेंट करने का कोशिश कीजिए। देखिए, अगर सच में प्रॉब्लम है तो, तो ठीक है, और अगर नहीं है तो उसको पेमेंट कीजिए भाई साहब, क्योंकि सही टाइम पर आपको जो है उन्होंने पैसा दिया है, आपका काम निकला है, तो आपका भी फर्ज बनता है, आपका भी जिम्मेवारी बनता है कि आप उसको रिपेमेंट कीजिए। क्योंकि रिपेमेंट अगर आप करते हैं तो क्रेडिट स्कोर आपका मेंटेनेंस रहेगा, बिल्ड होगा, और अगर आप डिले करेंगे ठीक उल्टा आपका ख़राब होगा। और मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये इस उद्देश्य से बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको सच में प्रॉब्लम है, और बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो हमें कमेंट करते हैं कि सर आप बताइए हमें कि किस्त लोन एप्लीकेशन का क्या एजेंट आता है। तो देखिए, एजेंट आएगा ये नहीं आएगा ये तो अलग बात है, और आ भी जाए तो क्या है। देखिए, अगर मैंने कंपनी से लोन लिया है तो ऐसा तो आप बोल नहीं सकते कि मैंने लोन नहीं लिया है, आपका कंपनी ने मुझे जो है लोन अमाउंट नहीं दिया है, क्योंकि उनके पास हर एक डिटेल्स है। आप जब अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एक लोन एग्रीमेंट का पेपर भी उस टाइम बनाया होगा, साथ में आपने पूरा डॉक्यूमेंट्स दिया है, आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है, तब जाके लोन कंपनी आपको कॉल कर रहा है। तो हाँ, यहाँ पर आप एक चीज़ बोल सकते हो कि आपको टाइम चाहिए, आप अभी भरने के लिए जो है सफिशेंट नहीं है। तो ये आप देखिए, इंसानियत से बात कीजिएगा तो लोन कंपनी भी आपको टाइम देगा और आपको हर एक चीज़ में सोल्यूशन देगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे अगर आप ऐसा बोलें कि मैं पेमेंट करूँगा नहीं, तो कंपनी आरबीआई से ऑथराइज है तो लीगल एक्शन लेगा या नहीं लेगा इसके बारे में मैं अभी नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि कंपनी का अपना कुछ रूल नियम होगा। लेकिन हाँ, कॉल तो आना तय है, रिकवरी के लिए तो वो कॉल करेंगे ही, और आपको क्लियर जो भी सच्चाई है उनके साथ एक्सप्लेन कर देना। तो मैं इस वीडियो के अंदर यही बताना चाह रहा हूँ कि किस्त एप्लीकेशन जो है वो रिकवरी के लिए कॉल भी करते हैं, एजेंट आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, वो डिपेंड करता है आपका एरिया लोकेशन पर, आप किस जगह में रहते हैं, कितना तक का आपने लोन लिया है। तो इन सब जो है प्रॉब्लम किस्त एप्लीकेशन में अगर आप लोन लेते हैं तो हो सकता है। फिर भी मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि मैं ये नहीं कहता कि आपको लोन का पेमेंट नहीं करना है, बिल्कुल करना है। अगर आप पर्याप्त हैं पैसा देने के लिए तो उनको पेमेंट कर दीजिए। मैं सिर्फ एजुकेशन के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, ना ही मेरा किस्त एप्लीकेशन से कोई प्रॉब्लम है और ना ही मुझे आप लोगों से कोई प्रॉब्लम है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दिया, आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो।